स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल hydraulicdoctor में। और आज की जो कोशिश है वो Lister engine पे है। Lister engine में आपको पूरी बताने वाले हैं कि स्टार्टिंग बहुत लेट हो जाती है सर्दियों में, तो हमें किस तरह से उसको अपडेट करना चाहिए, किस तरह की क्या सेटिंग रहनी, टाइमिंग किस तरह से मिलानी चाहिए, tappet किस तरह सेट करनी चाहिए, pump की thokar कितनी रखनी चाहिए। तो अगर आपको इस तरह की आवाज़ चाहिए दोस्तों तो प्लीज़ आप अंत तक बने रहिए और आपको मैं पूरा व्यू देने वाला हूँ इसका। तो चलिए देर न करते हुए सीधे दिखाते हैं आपको कि क्या इसकी सेटिंग रहती है।
तो आइए दोस्तों यहाँ से शुरू करते हैं, जो कि इसमें क्या क्या <clears throat> timing किस तरह से मिलाते हैं Lister engine में डबल व्हील में, और tappet हमें किस तरह से सेट करना चाहिए, विस्तार से पूरी जानकारी देने वाला हूँ वीडियो में। प्लीज़ आप अंत तक बने रहिए। और यदि आप चैनल में पहली बार आए हैं चैनल में पहली बार आए हैं तो आप लाइक शेयर कमेंट कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं। और इस तरह की जानकारी भरी वीडियो हमारे चैनल से आपको हमेशा मिलती रहेंगी। और सीधे टॉपिक पर आके बताते हैं कि इसमें जो कि सबसे पहले तो मैं आपको tappet setting बताऊंगा, किसी की tappet की सेटिंग किस तरह से करनी चाहिए। तो tappet सेटिंग ये जो है, आप एक काम करें आप एक काम करें यहाँ से देखिए, आप यहाँ ये देखिए, आप सबसे पहले जो टॉप वाला बाल है ये देखिए, ये ये जो बाल है गरम वाला जो साइलेंसर की तरफ होता है, इसको आप टॉप में ऊपर ले लें। ऊपर लेने के बाद में आप इसमें देखेंगे कि इसमें प्ले होनी चाहिए। ये देखिए दोस्तों, तो इसमें आपको दिखाई देगी कि जैसे ही आप इस तरह से इसको हिलाएंगे ऐसे ऐसे, तो आपको प्ले नज़र आएगी इसमें। तो आप ना के बराबर प्ले रखें, ज़्यादा नहीं रखें, तो आपको दिखाई देगा कि यहाँ से आप इस बोल्ट को लूज़ कर लें। और लूज़ करने के बाद में आप पंद्रह नंबर बोल्ट से लूज़ करके पेचकस से आप इसको अगर टाइट है तो आप उतारेंगे ऊपर को, तो आपको नज़र आएगा कि इसमें प्ले आ चुकी है। और ज़्यादा ज़्यादा प्ले है, लगभग आप ऐसे मान लें कि पाँच से छः एम एम का गैप रखें बस इसके अंदर, ऐसे करके जब ये हिलेगा, देखिए दोस्तों हिल रहा है, प्ले इसमें इतनी रखी गई है। और उसके बाद में आप इसको फिर टॉप में ले लें। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से आप अब इसको उठा सकते हैं। अब आपका ये ठंडा वाला बाल ये आप टॉप में आ गया। अब आप इसको लूज़ कर लें। इसमें क्या है ना, डिस्टेंस मेंटेन मेंटेन करने के लिए ये जो जब ज़्यादा प्ले आ जाती है ना हेड के अंदर, तो ये ये स्टड जो है लोग बोल्ट जो है नीचे से लगा देते हैं। इसमें भी यही कहानी है, नहीं तो कंपनी से तो यहाँ पर आता है सर ऊपर लग करके। तो आपको दिखाई देगा होगा <coughs> कि यहाँ नीचे वाला बोल्ट है, यहाँ से आप लूज करेंगे ना, लूज करने के बाद में इसकी भी वही आ, मतलब एक बराबर प्ले रखेंगे। तो ये देखिए, देखने को दोस्तों मिल रही हुई। आप इसमें ना गर्म वाले बाल में थोड़ी सी प्ले बढ़ा के रखें दोस्तों।
एक से डेढ़ एम एम का बस ये रखेगा आपका। तो इसमें क्या है, आपको tappet आपके सेट हो चुके हैं। अब अब दोस्तों आप आगे आते हैं, यही तरीका है, बाकी आप समझ गए होंगे दोस्तों। अब आगे आगे आते हैं आपकी pump के जो कि आपकी pump की ठोकर होती है ये वाली दोस्तों, ये देखिए यहाँ आपको देखने को मिल रही होगी। ये आप इक्कीस नंबर चाबी से जब भी आप ये pump की ठोकर के सेटिंग करेंगे ना, तो ये ध्यान रखें कि लोग मेरे भाई काफ़ी सारे pump बनवा के लेकर आते हैं, इसको जब फिट करा के लेकर आते हैं तो कहते हैं यार ठोकर कहाँ रखें क्या रखें, तो उनको जजमेंट समझ में नहीं आता। तो उसी पर मैं समझाना चाह रहा हूँ कि आप बिल्कुल कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, बड़े आराम से आप कोई भी बंदा कर सकता है इसको, बड़े अच्छे तरीके से हो जाएगा आपका काम। जब भी आप pump लेकर आएंगे, ये pump आपका अलग होगा, ये बोल्ट ये ठोकर आपकी इसमें लगी भी होगी। आप क्या करेंगे, इसके ऊपर यहाँ पे लंबी लंबी चाबी रख लेंगे, उस समय ये pump नहीं होगा, यहाँ लंबी लंबी चाबी रख लेंगे। उसके बाद में क्या करेंगे, देखो दो, दोस्तों देखने को मिल रहा होगा, आप व्हील घुमाएंगे धीरे धीरे, व्हील जब घुमाएंगे धीरे धीरे तो क्या होगा, वो जो ठोकर आपको दिखाई दे रही है वो दोस्तों टॉप में पहुँचने के बाद में यहाँ पर आप जब चाबी रखेंगे तो चाबी को हल्का सा वो उठा देगी ठोकर ऊपर को, हल्का सा लगभग दो से तीन एम एम का उठाएगी और फिर वापस चली जाएगी ठोकर आपके नीचे को। तो उसको देखने को मिलेगा आपको कि जब आपकी चाबी हल्की सी एक दो एम एम उठ गई है ऊपर को, तो आप समझ लेना कि ठोकर हमारी यहीं है। यहीं पर आप इसको लॉक कर दें इस बोल्ट को, और उसके बाद में बोल्ट को लॉक करने के बाद में आप आंख मीच के pump बांध सकते हैं। बिल्कुल आपकी सेटिंग एक नंबर आएगी। नहीं मानो तो तो डिस्क्रिप्शन में नंबर रहता है, अगर आपका नहीं आए तो मेरे पास आप फ़ोन करना, मैं बिल्कुल आपका सोल्यूशन एकदम सेट आउट करवाऊँगा। अब आगे अब अब आगे आते हैं दोस्तों उसमें टाइमिंग पे। टाइमिंग दोस्तों चेक करने के लिए जब इंजन ज़्यादा धुआं देता है हमारा स्टार्ट करते समय, या स्टार्ट करते समय तो इंजन धुआं देते ही है, लेकिन जब वो इंजन जब लोड पे धुआं बहुत ज़्यादा देता है, इंजन दबता है, तो उसके लिए हमें टाइमिंग चेक करनी होती है दोस्तों कि हमारे इंजन की टाइमिंग तो नहीं आउट हो गई। अक्सर आ, क्या होता है कि इंजन में ना जब हीटिंग बढ़ जाती है तो अंदर टाइमिंग जो क्रैंक में लगी होती है उसमें क्या होता है वो घूमने की वजह से टाइमिंग आउट हो जाते हैं। तो दोस्तों हमें उसको चेक करना होता है कि हमारी टाइमिंग प्रॉपर सही है या गलत है। तो आप क्या करेंगे, इसको चेक करने के लिए सबसे बढ़िया फार्मूला, अच्छा तरीका, वो यहीं पर आ जाते हैं। दोस्तों मैंने पहले भी बताया था आपको, लेकिन दोबारा एक दोस्त ने मेरे कहा कि मेरे को बड़ी दिक्कत हो रही है टाइमिंग मिलाने के उसमें, तो मैंने कहा अभी नई लेटेस्ट वीडियो दे देता हूँ तेरे को स्पेशल इसी पे ही, कैलिब्रेशन पे ही, इसके इंजन के। तो आपको देखने को मिल रहा होगा ये दोनों वाल, ये देखिए आप व्हील को चलाएंगे ना ऐसे हाथ से, तो आपके क्या होगा, ये दोनों वाल बराबर ऊपर नीचे मूवमेंट करेंगे, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, ये बाल आप यहाँ पर रोक लें, ये इस, इस बाल को आप गर्म वाले बाल को हल्का सा टॉप में रखेंगे और उसके बाद में आप सीधे कोई मूवमेंट ना करें, सीधे आ जाएं आप यहाँ।
ये देखिए, ये क्रैंक की व्हील की चाबी जो है बिल्कुल नीचे आ जाएगी आपके डाउन में। डाउन पोजीशन में आने के बाद में आपको क्या लगेगा कि हमारी पिस्टन, जब ये आपकी क्रैंक की की जो है जब डाउन में आती है तो आपकी पिस्टन टॉप में होती है, क्योंकि आपको पिस्टन दिखाई नहीं देता, लेकिन ये इसकी मूवमेंट यही है कि आपका क्रैंक का मुंह ऊपर को होता है उस समय। आप बाकी इससे भी आप चेक कर सकते हैं, अगर चेक क्रॉस चेक करना चाहें तो आप इस पेचकस की मदद से इसमें पेचकस डालें और हल्का सा दबा के देख लें तो पिस्टन आपका टॉप में होगा हंड्रेड वन परसेंट। ये मैं आपको बिल्कुल हंड्रेड वन परसेंट बोल रहा हूँ कि आपका पिस्टन इस समय टॉप में है। जब आपकी की नीचे होगी तो आपका पिस्टन टॉप में होगा। तो आपको फिर उसके बाद में क्या करेंगे, जब आपको लगेगा कि हाँ हमारी timing तो ठीक है लेकिन फिर भी इंजन धुआं दे रहा है या लोड नहीं ले रहा है, तब आप नोजल pump में जाएंगे, नोजल pump चेक करेंगे। या दोस्तों अगर यहाँ से आपका इंजन वाष्प बनाता है बहुत ज़्यादा, यहाँ से निकलता है धुआं बहुत ज़्यादा, तो आप आप रिंगों का प्लीज़ आप रिंगों का काम कराएंगे। रिंग जब करा लेंगे तो कुछ दिक्कत नहीं आनी आपको। बाकी timing मिलाने के लिए भी बता देता हूँ आपको कि timing किस तरह से मिलनी चाहिए। अब अगर आपकी timing आउट हुई तो क्या करेंगे आप, ये जो डबल बोल्ट है आपका दोस्तों, इस बोल्ट को आप लूज़ कर लें, निकाल लें। ये चार बोल्ट निकालेंगे आप, एक दो तीन चार, ये चार बोल्टों को खोल के ये पिस्टन आप वो आपकी प्लेट है वो बाहर हो जाएगी। अंदर ये चार बोल्ट खोलने के बाद में आप क्या करेंगे, इस इस बोल्ट पर धक्का मार देंगे, ये बोल्ट निकल के बाहर हो जाना। उसके बाद में अंदर आपको एक इसी में एक गियर नज़र आएगा दोस्तों, उस गियर को आप निकालेंगे ना बाहर तो क्या होगा, आप फिर जो है वही मूवमेंट करेंगे ध्यान से, अंदर से आप उसमें हाथ डालेंगे। हाथ डालने के बाद में आपके ये दोनों दोनों आपके टैपेट ऐसे ऐसे चलने चाहिए बराबर। जब आपका ये हल्का सा ऊपर आ जाएगा मूवमेंट इसका लगभग दो से तीन एम एम का, फिर क्या करेंगे आप इस पिस्टन इसको इसको ये, ये जो जहाँ पे है यहीं लेकर आएंगे आप बिल्कुल नीचे डाउन पोजीशन में। ये क्रैंक को आप जो गैप है ये डाउन पोजीशन में लाएंगे। ऐसे करके दोस्तों मैं दिखाना चाहता हूँ आपको पूरी स्क्रीन पर दे करके कि आप डाउन पोजीशन में जब इसको लेंगे तो आपका वही कंफर्मेशन आपको मिल जाती है कि आपकी पिस्टन टॉप में आ चुकी है। उसके बाद में फिर क्या करेंगे दोस्तों, आप <coughs> जो मैंने गियर निकाला था उस गियर को आप लगा देंगे अंदर। और गियर लगाने के बाद में आप दोस्तों ये ध्यान रखना कि आपका हाथ से गियर फिसल ना जाए, नहीं तो आपका वो जो आपकी कैम है वो घूम जाएगी, आपको फिर timing आपकी सही नहीं मिलेगी। इसलिए आप पूरा जजमेंट के साथ में इसमें अंदर प्रवेश करेंगे गियर का। और जब गियर गियर आपका डल जाएगा तो उसके बाद में ये वाला बोल्ट जो अंदर में पहले धक्का मारा था, इस बोल्ट को उधर से डाल करके इक्कीस नंबर बोल्टों से डबल चकनेट कर देंगे इसको। फिर देखने को मिलेगा आपको ये रिजल्ट। तो रिजल्ट में आपको मैं थोड़ा सा इसका दिखा देता हूँ कि क्या कंडीशन रहेगी इसकी। और बाकी वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद, और खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए और नया कुछ करते रहिए। और हो सके तो नेक्स्ट वीडियो का प्लीज़ आप वेट कर लीजिए। बाकी मुस्कुराते रहिए।